मेरे प्यारे भक्तों, मैं अपने चैनल Parmatma ki awaj में आपका हृदय से स्वागत करता हूँ। मेरे मित्रों, भैरव बाबा भगवान शिव के ही रूप हैं, अतः वे अपने भक्तों पर सदा कृपा बरसाते हैं। भगवान शिव के क्रोधित होने पर काल भैरव की उत्पत्ति हुई। जिस प्रकार भोलेनाथ एक लोटा जल से के अर्पण करने से अति प्रसन्न हो जाते हैं तथा अपने भक्तों को हर तरह से खुशहाल बना देते हैं, ठीक उसी प्रकार भगवान काल भैरव भी तत्काल प्रसन्न हो जाते हैं। मेरे भक्तों, यदि आप धन की समस्या से परेशान हैं, धन आपके पास आता नहीं है, आपके पास नौकरी नहीं है, व्यापार नहीं है, आपका व्यापार चलता नहीं है, तो आप इस प्रयोग को ज़रूर करें। मेरे भक्तों, रविवार के दिन भैरव बाबा के मंदिर जाकर फूल, माला, धूप, दीप अर्पण करें तथा मंदिर में ही बैठकर ओम श्री भैरवाय नमः अथवा ओम ब्रह्म काल भैरवाय फट, इन मंत्रों में से किसी भी एक मंत्र का जाप करें। जाप कम से कम 108 बार करें। अगर आप शादीशुदा हैं तो पत्नी के साथ मंदिर जाएं। इसके पश्चात वहीं पर भोग चढ़ाने के पश्चात वो जो भी प्रसाद आप बांटें वो कुत्ते को खिला दें। ऐसा आप कुछ रविवार कर सकते हैं। इसके अतिरिक्त अगर आप मंदिर नहीं जा सकते तो ये सारी क्रिया आप किसी आसपास क्षेत्र में कोई छोटा सा मंदिर देख लें, उसमें भी कर सकते हैं। भैरव बाबा की कृपा से सब कुछ अच्छा हो जाएगा। यदि वो भी उपलब्ध ना हो तो आप ये क्रिया रात्रि में सात और नौ बजे के बाद अपने घर में भी कर सकते हैं। भैरव बाबा की पूजा में निम्न सावधानियां बरतना बहुत आवश्यक है। आइए जानते हैं। नंबर एक, भैरव बाबा की पूजा रात में सात या नौ बजे के बाद ही करनी चाहिए। नंबर दो, मंत्र जाप कम से कम 108 बार करना चाहिए। मंत्र जाप कुश के आसन या कंबल के आसन पर बैठ कर करना चाहिए। नंबर तीन, मंत्र का जाप रुद्राक्ष की माला से करना चाहिए। नंबर चार, हर मंगलवार या रविवार को लड्डू का भोग लगाएं तथा काले कुत्ते को खिलाएं। नंबर पाँच, साधना के दौरान काले कौओं को भी रोटी खिलाएं। नंबर छः, पूजा पूजा या मंत्र जप के समय काले या डार्क रंग के कपड़े पहने। मेरे मित्रों, इस प्रकार या आपने यदि भैरव बाबा की पूजा की तो निश्चय ही आपके घर में धन की बरसात होगी, इसमें कोई संदेह नहीं। ये आजमाया हुआ प्रयोग है, आप जब चाहें इसको आजमा के देख सकते हैं। मेरे भक्तों, यदि आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें तथा मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। जय भोलेनाथ, जय भैरवनाथ।